आज हम बनाएंगे कुरकुरे करारे क्रिस्पी शक्करपारे, वो भी गेहूं के आटे से। ये शक्करपारे बनाने में हमें किसी भी चाशनी की ज़रूरत नहीं है, बिना किसी झंझट के बहुत ही शॉर्टकट मेथड से हम बिल्कुल परफेक्ट क्रिस्पी करारे शक्करपारे बनाएंगे। तो video में मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा, सारे टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करिएगा। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे एक छोटी सी तैयारी करेंगे। एक मिक्सी जार लेंगे जिसमें कि हम तीन चम्मच सूजी डालेंगे, मोटी हो चाहे पतली हो जो भी हो, बस तीन चम्मच लेना है, इससे ज़्यादा नहीं। इसी के साथ इसमें हम आधा कप शक्कर डालेंगे। शक्कर आप अपने हिसाब से बढ़ा या घटा सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा शक्कर भी मत डालिएगा, नहीं तो शक्कर पारे आपके फट जाएंगे। इसमें ढक्कन लगा के हम इसको खूब महीन सा पीस लेंगे। सूजी से हमारे शक्कर पारों में बहुत बढ़िया क्रंच आएगा और पीसने से क्या होगा, चीनी और सूजी आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और शक्कर पारे हमारे बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। तो ये हमारा पाउडर फॉर्म में तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को जो भी मेजरमेंट मैं बता रही हूँ सेम इसी मेजरमेंट के साथ आप बनाइएगा, बिल्कुल भी कम ज़्यादा अपनी तरफ से नहीं करिएगा। ये एक कप है, इससे हम दो कप गेहूं का आटा लेंगे एक बड़े से बर्तन में। यहाँ पे हमने दो कप गेहूं का आटा लिया बिल्कुल सही नाप से। इसी के बाद जो हमने सूजी और चीनी को पीसा था वो हम डाल देंगे और बहुत ही चुटकी भर थोड़ा सा नमक, वन फोर टेबल स्पून नमक डालिए। इससे शक्कर का जो स्वाद है ना थोड़ा सा इन्हेंस हो जाता है, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। यहाँ पे हम इन सारे मिक्सचर को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्सिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और जो भी बातें मैं आपको बता रही हूँ मेरी सारी बातों का विशेष ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो आपके शक्करपारे ना ही फटेंगे और ना ही बेकार होंगे, बल्कि बहुत अच्छे बनेंगे। इसी के साथ वन फोर्थ कप हम देसी घी लेंगे, पिघला हुआ यानी कि मेल्टेड घी लेना है और उसको हम एक एक दो दो चम्मच डाल के मिक्स करते जाएंगे। इकट्ठे हमें देसी घी नहीं डालना, इस बात का ध्यान रखिएगा। दोनों हाथों के बीच में हम मिक्सचर को लेके अच्छे से मिक्स करेंगे घी को और जैसे ही इसमें बाइंडिंग होने लग जाएगी हम घी डालना बंद कर देंगे। घी की मात्रा बहुत ज़्यादा नहीं करनी है, कम की तरफ रखिएगा, नहीं तो शक्करपारे आपके तेल में जाते ही फट जाएंगे, फैल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए बहुत परफेक्ट बाइंडिंग हो रही है। तो बस अब हम घी डालना बंद कर देंगे और इसमें हम पानी डाल के अब इसको गूँथ लेंगे। तो यहाँ पे मैं आधा कप पानी से इसको गूँथूंगी, इससे ज़्यादा हम पानी नहीं यूज़ करेंगे। बहुत ही थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और एक हमें सेमी सॉफ्ट डो तैयार करना है, मतलब कि ना ज़्यादा टाइट हो ना ज़्यादा सॉफ्ट हो। बहुत ज़्यादा टाइट डो से भी हमारे शक्करपारे ख़राब हो जाएंगे और सॉफ्ट तो हमें बिल्कुल ही नहीं बनाना है। बस हमें सारे मिक्सचर को इकट्ठा कर लेना है। बस जैसे ही मिक्सचर हमारा इकट्ठा हो जाएगा हम, हम इसको गूँथना बंद कर देंगे। हमने सिर्फ आधा कप पानी डाला है दो कप गेहूं में, इस बात का ध्यान रखिएगा, इससे ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है। ये देखिए बिल्कुल सख्त सेमी सॉफ्ट डो जो है हमारा तैयार हो गया है। अभी ये थोड़ा सा सूजी पानी पिएगी तो ये अपने आप और थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। फ़िलहाल हम इसे ढक के 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। इससे हमारा जो है आटा जो है, डो जो है वो बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, सेट हो जाएगा।
10 से 15 मिनट बाद अब हम डो को थोड़ा सा चिकना कर लेते हैं। तो इस तरह से आप हाथों, दोनों हाथों की हेल्प से इसको ऐसे ऐसे दबा दबा के चिकना कर लीजिए। इसके बाद एक चाकू से हम इसमें बीच में कट लगाएंगे। कट लगाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए किस तरह की इसमें धारियाँ बनी है। बिल्कुल परफेक्ट हमारा डो तैयार हुआ है। सेम आपका भी जब इसी तरह का हो जाए तब आप इसके मतलब शक्करपारे काटना शुरू करें। बेलन की सहायता से हम इसको हल्का मोटा बनाएंगे, मोटा बेलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको बेल रहे हैं। साइड में जो ये इस तरह का है थोड़ा सा मतलब दरदरा सा जो डिज़ाइन दिखा दे रही है, इसको हम काट के निकाल देंगे क्योंकि हमें बिल्कुल परफेक्ट शेप में बनाने हैं शक्करपारे। इसको भी हम आगे यूज़ कर लेंगे डो को। अभी फ़िलहाल उसे साइड में रख देते हैं और इस तरह से चाकू की हेल्प से हम इसको कट लगा देंगे। अब आपको किसी भी शेप का काटना हो, शक्करपारे लंबे काटने हो, पतले काटने हो, गोल काटना हो, तो आप अपने हिसाब से अपने मन मुताबिक शेप दे सकते हैं, लेकिन बस थिकनेस का ध्यान रखिएगा, थोड़े मोटे ही काटिएगा, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने थोड़े मोटे रखे हैं। अब मैं आपको यहाँ पे इसकी थिकनेस दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया परफेक्ट थिकनेस है और इसमें देखिए आपको दरारें भी दिख रही होंगी, तो बहुत ही परफेक्ट दरारें हैं। इसी से हमारे शक्करपारे बिल्कुल खस्ता बनेंगे। तो इनको फ़िलहाल हम अभी काट के एक थाली में रख देते हैं, एक प्लेट में, और सारा हम शक्करपारा पहले काट लेंगे इकट्ठे, उसके बाद हम इकट्ठे तलेंगे। तो दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल फ्री है पर मेरे लिए बहुत मायने रखता है, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, इससे मेरा मनोबल बढ़ता है। और यहाँ पे देखिए मैंने सारे शक्करपारों को काट लिया है। 10 मिनट का रेस्ट करने के बाद हम इनको तलेंगे। तो लगभग 10 मिनट हो चुका है। अब हमने तेल को मतलब मीडियम फ्लेम पे गरम कर लिया है। इस तरह से हम करछी में पूरा इकट्ठा थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से डालेंगे ना, तो शक्करपारों को डालते वक्त हमारे हाथ नहीं जलेंगे। शक्करपारों को डालने के बाद सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ का आपको क्या ध्यान रखना है कि डालने के बाद आपको इन्हें बिल्कुल टच नहीं करना है दो मिनट तक। दो मिनट बाद आप इनको चम्मच से इस तरह से चलाएंगे, हल्का हल्का अल्टा पल्टी करेंगे। तो डालने के आपको दो मिनट तक इसको बिल्कुल भी टच नहीं करना, नहीं तो आपका शक्करपारे बिखर जाएंगे, टूट जाएंगे। जब ये हल्का सा इनका कलर चेंज हो जाएगा एक से दो मिनट बाद, तब आप इनको अल्टा पल्टी करने लगिए और इनको सुनहरा होने तक अच्छे से सेक लीजिए मीडियम फ्लेम पे। तो मीडियम फ्लेम पे हम शक्करपारों को यहाँ पे तलेंगे। लो फ्लेम पे नहीं तलना है, ना ही हाई फ्लेम पे तलना है। शक्करपारों को हमें मीडियम फ्लेम पे तलना है। ये सारी बातों का ध्यान रखेंगे तो शक्करपारे आपके तेल में जाके फटेंगे नहीं, ना ही फैलेंगे। तो बस यहाँ पे देखिए हमने इनको मीडियम फ्लेम पे तल लिया है बिल्कुल सुनहरा होने तक। बहुत बढ़िया, बहुत ही क्रंची खस्ता करारा शक्करपारे हम सारे तल लेंगे।
और आवाज़ तो आपने सुनी ली है, कितने कुरकुरे करारे खस्ता खनकती हुई आवाज़ वाले हमारे ये शक्करपारे बन के तैयार हो चुके हैं, जिनको बनाने में हमें ना ही चाशनी की ज़रूरत पड़ी, ना ही कोई झंझट। फटाफट बहुत ही आसान रेसिपी है। बस कुछ बातें हैं जिनका आपको विशेष ध्यान रखना है, उन बातों को आप ध्यान रखेंगे, उन टिप्स का आप ध्यान रखेंगे जो मैंने आपके साथ शेयर किया है, तो आपके शक्करपारे बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आज का ये video आपको पसंद आया होगा होगा तो video को LIKE करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि सब्सक्राइब का बटन आपके लिए फ्री है बट मेरे लिए बहुत कीमती है, तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, इससे मुझे बहुत सपोर्ट मिलता है। अपना ख्याल रखिए, हम आपके साथ फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.